दोस्तों, बैंगलोर और लखनऊ का मैच हुए अब करीब तीन दिन हो चुके हैं। उसके बावजूद भी cricket जगत समेत सोशल मीडिया भी gambhir vs kohli fight से ऊपर नहीं उठ पाया है। हर दिन कोई पुराना cricket स्टार एक नए सवाल को जन्म दे देता है। जैसे कभी आकाश चोपड़ा कोहली और गंभीर के एटीट्यूड पर सवाल करते हैं, तो कभी सुनील गावस्कर सिर्फ मैच फीस के जुर्माने को शक के घेरे में लाते हैं, कभी हरभजन सिंह अपने और श्रीसंत वाले स्टूडेंट से इसे जोड़ते हैं, तो कभी रवि शास्त्री बीसीसीआई के अभी तक चुप बैठने पर सवाल खड़े करते हैं। सीधे सीधे कहें तो इस मामले में जितने मुंह उससे ज्यादा बातें बन गई हैं, जिसका एक हिस्सा बनते हुए हमने भी थोड़ी बातें पिछले वीडियो में बनाई थी, क्योंकि इस वीडियो पर आप सबका रिस्पॉन्स ठीक ठाक रहा। तुम्हारे दिमाग में कोहली गंभीर की वजह से लखनऊ बैंगलोर वाला मैच चलता रहा और तभी कल शाम उस मैच से जुड़ी एक न्यूज सामने आई जिसने हमारा दिमाग घुमा कर रख दिया। उस न्यूज में बैंगलोर की पारी के दौरान लंगड़ाते मैदान छोड़ने वाले राहुल की इंजरी पर अपडेट थी। वो अपडेट जिसने हमारे जहन को फिर से स्टार प्लेयर्स की सीरियसनेस के बारे में सोचने पर मजबूर कर दिया। साथ ही बार बार उस मैच के जिक्र ने एक और बात की तरफ हमारा ध्यान घुमाया, जो एक इंडियन cricket फैन होने के नाते दिल को काफी डराने वाली है। तो चलिए आज के इस वीडियो में उस मैच से जुड़ी दो ऐसी बातों पर चर्चा करते हैं जो कोहली और गंभीर की फाइट के चलते कहीं दब गई। लेकिन ये दो बातें इंडियन cricket के लिए उस फाइट से भी ज्यादा खतरनाक हैं, क्योंकि ये दो ऐसी घटनाएं हैं जो अभी पर्दे में ढक गई हैं, पर जब इनका इम्पैक्ट दिखेगा तो बहुत देर हो चुकी होगी और उस देर का नतीजा या तो इंडियन टीम की बड़े टूर्नामेंट में करारी हार होगी या फिर इंडियन cricket के गर्त में जाने का आगाज होगा। पर्दे में छुपी कमी नंबर वन, आईपीएल मैचों में टेस्ट की पिच होना। दोस्तों, cricmind भी मानता है कि टी ट्वेंटी cricket को इंटरेस्टिंग बनाने के नाम पर बॉलर्स के लिए कब्रगाह जैसी पिचें बनाना बहुत गलत है, लेकिन हम ये भी नहीं चाहते कि इसके उलट ऐसी पिच बना दी जाए जहां बैटर्स के लिए खड़े होना भी दूभर हो जाए और मेन स्पिनर तो क्या पार्ट टाइमर भी डेढ़ डेढ़ गज तक बॉल स्पिन करवाए। ये बात और ज्यादा टेंशन तब बढ़ा देती है जब इस तरह की पिच एक ही ग्राउंड पर जानबूझकर बनाई जाने लगे। ये वही ग्राउंड है जहां हमने गंभीर और कोहली को लड़ते हुए देखा था। उस लड़ाई के चक्कर में हम ये भी भूल गए कि छह मैचों की ग्यारह पारियों में से आठ बार इकाना क्रिकेट स्टेडियम पर टीमें एक सौ तिरालीस से ज्यादा का स्कोर तक नहीं बना पाई हैं, जबकि छह बार तो एक सौ तीस के अंदर ही टीमें निबट गईं। पूरे बीस ओवर संघर्ष के बाद भी कभी बैटर कंफर्टेबल फील नहीं कर पाए और पिच के मायाजाल के आगे दम तोड़ गए। इस तरह की पिच मैचों को स्लो करने के साथ साथ काफी एक तरफा भी बना देती है। हालांकि एक तरफा मैच का मिजाज हालातों से ज्यादा बॉलर्स के पक्ष में हो जाता है, बैटर्स बस तमाशा बीन बने रहते हैं और असली खेल गेंद दिखा रही होती है। अब सवाल यह है कि स्पिन ट्रैक भारतीय cricket के लिए परेशानी कैसे है, तो इस सवाल का जवाब है वनडे वर्ल्ड कप दो हज़ार तेईस, क्योंकि संभावनाओं की माने तो इस साल होने वाले वर्ल्ड कप में लखनऊ का इकाना स्टेडियम बड़े मैचों समेत कई क्रूशियल मैच होस्ट करेगा। ऐसे में अगर एक तरफा बन रहे स्पिन ट्रैक पर अभी से ध्यान नहीं दिया गया तो वर्ल्ड कप में कहीं स्टेडियम थू-थू न करवा दे। इसके अलावा कहीं धोखे से इंडिया का क्वार्टर फाइनल या सेमीफाइनल यहाँ पड़ गया और ये स्पिन ट्रैक हमारे गले मुसीबत पड़ गया तो मुसीबत और बढ़ जाएगी। इसलिए हमें समझ में नहीं आ रहा है कि बड़े-बड़े क्रिकेटर्स से लेकर रिपोर्ट्स इस बात को मेंशन क्यों नहीं कर रहे हैं? इस तरह एक तरफा स्पिन ट्रैक बनाना इंडियन cricket की छवि के लिए अच्छा नहीं है। बाकी जो फैंस दिल्ली के जेटली, चेन्नई के चिन्ना स्वामी और हैदराबाद के राजीव गांधी स्टेडियम की स्लो पिच की तुलना लखनऊ वाली पिच से कर रहे हैं, तो हम आपको बता दें कि इन तीनों पिचों का नेचर शुरू से ही यही है। साथ ही पिचेज वक्त के साथ स्लो होती है, जैसे अक्सर सेकंड इनिंग में जाकर पिच हरकत देखने को मिलती है, लेकिन लखनऊ में तो गेंद पहले सेकंड से ही टर्न होना शुरू कर देती है, क्योंकि लखनऊ पिच का यह मिजाज 2021 में इंग्लैंड और इंडिया के बीच खत्म हुए दो दिन के टेस्ट के चलते भी दुनिया के सामने आया था। इसलिए अब यह सवाल जरूरी है कि कब तक इस कमी को पर्दे में छुपा करके रखा जाएगा। दोस्तों अब चलते हैं उस मैच में उजागर हुई दूसरी कमी पर, जिसे बड़े ही प्यारे ढंग से पर्दे में छिपाया गया। पर्दे में छिपी कमी नंबर दो, अब साफ दिख रहा है आईपीएल देश से बड़ा है। दोस्तों जब भी इंडियन टीम हारती है तो आईपीएल पर सवाल खड़े किए जाते हैं। प्लेयर्स के अपने देश से ज्यादा फ्रेंचाइज टीम के लिए लॉयल होने की बात कही जाती है, जो कई बार हमने खुद इस चैनल पर बताया भी है। मगर उस दिन बैंगलोर बनाम लखनऊ मैच से हमें एक बात तो समझ में आई कि इंडियन टीम के खराब खेल या प्लेयर्स की चोट का जिम्मेदार आईपीएल नहीं, वो खुद है। प्लेयर्स इंडियन टीम के बड़े टूर्नामेंट में फ्लॉप होने की वजह और जिम्मेदारी वर्कलोड पर डालते हैं, क्योंकि अगर ऐसा नहीं है तो क्यों राहुल जैसे स्टार प्लेयर चोटिल होने के बावजूद नौ विकेट गिरने के बाद भी बैटिंग करने उतरे, वो भी तब जब मैच जीतने के चांस ना के बराबर थे। उनके क्रीज पर आने से बस हार का अंतर कम होता। हालांकि बहुत सारे फैंस और एक्सपर्ट्स ने राहुल के इस कदम के लिए तारीफ भी की, लेकिन एक इंडियन cricket फैन होने के नाते हम राहुल से नाराज हैं। राहुल का यह फैसला बहादुरी जरूर है, मगर होशियारी नहीं, क्योंकि वो चोट लगने के बावजूद बैटिंग करने आए थे। क्या पता इस चोट के बावजूद उनके ग्राउंड पर आने की वजह से ही इंजरी इतनी बढ़ गई हो कि पहले आईपीएल और अब वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप मिस करने की नौबत आ रही है। ऐसे में अब डब्ल्यूटीसी चैंपियनशिप फाइनल में कमजोर इंडियन टीम के जाने का जिम्मेदार कौन है, राहुल या आईपीएल? या राहुल को उस दिन आईपीएल से पहले देश को रखकर नहीं देखना चाहिए था? दोस्तों हमारे यहाँ नाराजगी जाहिर करने की वजह यह है कि हर साल इस तरह के एग्जाम्पल देखने को मिलते हैं जब इंडियन cricket नेशनल टीम से ज्यादा मैच आईपीएल टीमों के लिए खेल जाते हैं, बड़े टूर्नामेंट में अनफिट रहते हैं और आईपीएल में फिट हो जाते हैं। उधर दूसरी तरफ Australia, New Zealand, England, South Africa, यहाँ तक कि बांग्लादेश प्लेयर्स की मिसाल भी मौजूद है, जिन्होंने वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप, एशेज और दूसरी बड़ी सीरीजों के चलते आईपीएल स्किप किया हो। जबकि न्यूज में एक जनवरी को ही मीटिंग में प्लेयर्स को आईपीएल में हुई इंजरी ट्रैक करने की हिदायत भी हेडलाइंस में थी। ऐसे में हम सवाल क्यों नहीं करें कि कब तक इंडियन स्टार प्लेयर्स के आईपीएल टीमों को इंपॉर्टेंस देने को ग्लोरीफाई किया जाएगा, कब तक आईपीएल का नुकसान इंडियन cricket टीम फैन उठाएगा, कब तक हम बड़े टूर्नामेंट्स में बुमराह, जडेजा, अय्यर, राहुल जैसे स्टार्स के बना जाएंगे। इस विषय पर आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हो तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता है आपसे अगली वीडियो में एक और नई दिलचस्प कहानी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।